नमस्कार, मैं योगेश आप सभी का Study Alert के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूँ। तो आज हम बात करने वाले हैं Bstc 2023 से संबंधित बात करने वाले हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि मात्र 10 दिन पढ़कर आपको Bstc में 500 नंबर है वो कैसे लानी है, ठीक है। मैं कुछ आपको ट्रिक्स और बातें बताऊंगा, अगर आप उनको फॉलो करते हो तो आपके मात्र 10 दिन में, ठीक है, मात्र 10 दिन में आपके 500 नंबर आ जाएंगे। यानी हमारा टारगेट कितने दिन का रहेगा, 10 दिन में 500 नंबर का रहेगा। यानी हमारा टारगेट 500 नंबर का रहेगा तो हमारे साढ़े चार सौ नंबर तो आराम से आएंगे, ठीक है। तो टारगेट हमेशा हमें बड़ा रखना है। तो हमारा 500 नंबर का टारगेट है, तो हमें 10 दिन में कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, किस सब्जेक्ट में ज़्यादा पढ़ना है, किस सब्जेक्ट को कम पढ़ना है और कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं जिनसे हमें नंबर है वो प्राप्त हो, ठीक है। तो ये सब बात हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो ये वीडियो देखो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, मेरी बात ध्यान से सुन लेना भाई। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देख लेते हो और मैं बताऊं उस हिसाब से अगर आप 10 दिन पढ़ लेते हो तो आपको Bstc में 500 नंबर लाने से कोई नहीं रोकेगा, ठीक है। और आपका जो सिलेक्शन है वो हो जाएगा और आपको जो घर के पास की जो कॉलेज है ना वो मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना होगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करे हो या फिर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो मेरा आप सभी से निवेदन है कि आप चैनल Study Alert को सब्सक्राइब कर लो भाई, ठीक है। क्योंकि ये चैनल आपका Bstc को समर्पित है। यहाँ पे आपको Bstc की जो क्लासेज है वो भी देखने को मिलेगी। एग्जाम से पहले जैसे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो देखने को मिलेंगे, रीजनिंग, शिक्षण अभिरुचि, हिंदी और राजस्थान जीके, इन सभी के आपके जो क्वेश्चन है और क्लासेज है और मॉडल पेपर है, ये सभी चीज़ देखने को मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब आप अत्यावश्यक कर देना, ठीक है। और एक हमारा व्हाट्सअप ग्रुप है, उसको भी अगर आपने ज्वाइन नहीं कर रखा है तो व्हाट्सअप ग्रुप को हमारे ज्वाइन कर लीजिए। उसकी जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रखी है, ठीक है। व्हाट्सअप ग्रुप को आप ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको जो पिछले 15 सालों के जो पुराने पेपर है वो मिल जाएंगे। प्लस आपको हिंदी, रीजनिंग और राजस्थान जीके, राजस्थान जीके में कल्चर, हिस्ट्री और जियोग्राफी, इन सभी के जो नोट्स है वो मिल जाएंगे। लेकिन आपको ग्रुप को ज्वाइन करना है, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। आप सभी को पता है Bstc का आपका जो पेपर है, ठीक है, वो आपका 600 नंबरों का होता है, ठीक है। 600 नंबरों का आपका पेपर होता है। कुल आपके क्वेश्चन आते हैं 200। कितने क्वेश्चन आते हैं आपको पता है, 200 क्वेश्चन आते हैं। प्रत्येक क्वेश्चन आपका 3 अंक का है, ठीक है। प्रत्येक क्वेश्चन आपका कितने अंक का रहने वाला है, प्रत्येक क्वेश्चन आपका 3 अंक का होगा, यानी 600 नंबरों का आपका पेपर हो गया। इस एग्जाम में आपके लिए खुशखबरी क्या है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, यानी नकारात्मक अंक नहीं होता है। इसलिए आपको पूरे 200 में से कितने क्वेश्चन अटेंड करने हैं, पूरे 200 में से 200 क्वेश्चन आपको अटेंड करने हैं, ठीक है। ये तो बात हो गई आपके पेपर पैटर्न की। और आपको पता है आपका पेपर ये 4 खंड में आता है। कितने खंड में आता है, 4 खंड में। एक तो है ए, एक है ब, एक है स और एक है आपका द. यानी पेपर आपका कुल कितने खंडों में आता है, 4 खंडों में आता है, ठीक है। ए में आपको पता है रीजनिंग आती है 50 क्वेश्चनों की, उसकी जो आपके नंबरों की संख्या है वो रहेगी डेढ़ सौ, यानी पचास क्वेश्चन आएँगे आपके रीजनिंग के खंड नंबर एम ए और आपकी रीजनिंग है ये कितने नंबरों की रहेगी, डेढ़ सौ नंबरों की रहेगी। खंड में में आपको पता है जीके आएगा, उसमें भी आपके पचास क्वेश्चनों की संख्या रहेगी, डेढ़ सौ नंबरों का होगा, ठीक है। खंड से में आपको पता है शिक्षण रुचि आएगी, उसमें भी पचास क्वेश्चनों की संख्या रहेगी और अंक आपके डेढ़ सौ रहेंगे, ठीक है। खंड द में बीस क्वेश्चन तो आपके इंग्लिश के आएँगे और तीस क्वेश्चन अगर आप हिंदी लेना चाहते हो तो हिंदी के आएँगे, अगर आप संस्कृत लेना चाहते हो तो संस्कृत के आएँगे, ठीक है। ये तो बात आपको पता है, ठीक है। और इस बार आपको पता है शिक्षण रुचि में आपको पता है तीन दो एक का सिस्टम हट गया है और क्वेश्चनों की जो लेवल है, ठीक है, वो भी एकदम हाई लेवल के आने लग गए हैं, यानी अच्छे लेवल आपके आ रहे हैं। तो इस बार आप यह बात अपने दिमाग से निकाल देना कि जो शिक्षण रुचि में पहले आप ये सोचते थे कि बिना पढ़े हमें 140 नंबर लेकर आ जाएँगे, ठीक है। अगर हम पॉजिटिव सोचेंगे तो भी हमारे नंबर आ जाएँगे, लेकिन इस बार ऐसा कुछ नहीं है, तीन दो एक का सिस्टम हट गया है और क्वेश्चन का जो लेवल है वो भी अच्छा हो गया है। तो हमें शिक्षण रुचि पे भी ध्यान देना है, ठीक है। तो इतनी बातें ये तो आपको समझ में आ गई है। अब मैं आपको कुछ ट्रिक्स और जो बातें वो बताऊँगा, उनको आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है और अंतिम दस दिनों में आपको उनको फॉलो करना है, ठीक है। अगर उनको फॉलो कर लेते हो तो आपके नंबर भी है वो भी एकदम अच्छे आ जाएँगे। सबसे पहले आपको पता है अगर हमें Bstc में 500 नंबर का टारगेट रखना है, कितने नंबर का टारगेट रखना है, 500 नंबर का टारगेट रखना है, यानी हमारे कितने नंबर आएँगे, अगर हम 500 का टारगेट रखेंगे ना तब जाकर हमारे साढ़े साढ़े चार सौ नंबर आएँगे, और अगर हम साढ़े चार सौ का टारगेट रखेंगे तो हमारे चार सौ ही नंबर आएँगे। तो हमेशा हमें टारगेट चालीस पचास नंबर ऊपर ही रखना चाहिए। तो हमारा टारगेट अगर पाँच सौ नंबर का है तो हमें सबसे पहले क्या करना है, रीजनिंग को कवर करना है, ठीक है। सबसे पहले हमें किस सब्जेक्ट को कवर करना है, रीजनिंग को, ठीक है। मेरी बात ध्यान से सुन लेना। सबसे पहले हमें किसको कवर करना है, रीजनिंग को। रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जो हमें पूरे में से पूरे, यानी बट्टे में से बट्टे नंबर दिलवा सकता है, यानी डेढ़ सौ में से डेढ़ सौ नंबर दिलवा सकता है। तो सबसे पहले मेरी ट्रिक क्या रहेगी मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले आपको रीजनिंग को कंप्लीट करना है। रीजनिंग में आपको पता है सबसे कम टॉपिक है, ठीक है, सबसे कम टॉपिक है और आपको पता है सबसे कम समय लगेगा। तो इतने आपके जो का, पास काफ़ी कम दिन है ना, उसमें आपको क्या करना है, आपके पास मान लो दस दिन है, ठीक है, दस दिन है तो प्रत्येक एक दिन में आपको दो टॉपिक निकालने हैं। प्रत्येक एक दिन में आप अगर आप दो टॉपिक निकालते हो तो दस इंटू दो यानी आपके टोटल बीस टॉपिक हो जाएँगे, ठीक है। और टोटल बीस ही टॉपिक है और आपके दस दिन में बीस टॉपिक ये कंप्लीट हो जाएगी, यानी अंतिम दस दिन में भी आप रीजनिंग को कंप्लीट कर सकते हो। लेकिन रीजनिंग को आपको कंप्लीट करना है क्योंकि रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको कंप्लीट यानी पूरे में से पूरे नंबर दिलवा सकता है। तो सबसे पहला हमारा सब्जेक्ट कौन सा रहेगा, सबसे पहला सब्जेक्ट हमारा रीजनिंग रहेगा, यानी रीजनिंग को हमें एकदम कंप्लीट पढ़ना है, ठीक है। अगर हम रीजनिंग हमें अगर 500 नंबर का टारगेट रखना है और हमें अच्छे नंबर लाने है, कॉलेज लेनी है, तो हमें रीजनिंग को कंप्लीट करना ही पड़ेगा। सबसे आसान सब्जेक्ट आपका यही है, ठीक है, यही पूरे में से पूरे नंबर दिलवा सकता है। उसके बाद में आपका टारगेट रहेगा, देखो सब बताते हैं जीके शिक्षण रुचि, ठीक है, सब लोग क्या बताते हैं कि जीके पढ़ो शिक्षण रुचि पढ़ो, लेकिन मेरा जो सेकंड नंबर सब्जेक्ट है वो आपका रहेगा वो कौन सा रहेगा? हिंदी रहेगा, ठीक है? सेकंड नंबर पे मैं आपको हिंदी बताऊँगा, क्योंकि हिंदी आपको पता है वैसे तो नब्बे नंबरों की आएगी, वैसे तो नब्बे नंबरों की आएगी, लेकिन हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप नब्बे में से सत्तर या फिर बहत्तर नंबर ला सकते हो, क्योंकि देखो अगर आप जीके पढ़ोगे तो आपको पता है जीके बहुत विस्तार से है तो उसको आप कम, इतने काफ़ी कम समय में दस दिन में कंप्लीट नहीं कर पाओगे, ठीक है? और अगर आप शिक्षण अभिरुचि पढ़ोगे तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, क्योंकि इसमें आपको बहुत सारे ये जो आपको बातें ये बताई जाएगी और आपकी कुछ भी समझ में नहीं आएगा, ठीक है? तो दो नंबर हमारा सब्जेक्ट कौन सा रहेगा? हिंदी। हिंदी में ज़्यादा टॉपिक नहीं है, समास, प्रत्यय, उपसर्ग और आपको पता है संधि, लोकोक्तियाँ, शुद्ध शब्द, अशुद्ध शब्द, मुहावरे, ये सब आएँगे, ठीक है? तो हिंदी को हमें कंप्लीट कर लेना है। हिंदी में हमारे टारगेट हमारा नब्बे में से अस्सी का रहना चाहिए। अगर हम अस्सी का टारगेट रखेंगे तो हमारे सत्तर नंबर आराम से आ जाएँगे, ठीक है? उसके बाद हमें किसको पढ़ना है? उसके बाद हमें पढ़ना है सर जी जीके को, ठीक है? जीके में देखो अब आपको पता है दस दिन में आप जीके कंप्लीट तो नहीं कर पाओगे, लेकिन इसमें Bstc में आपको बेनिफिट क्या है कि जीके ओनली फॉर आपका राजस्थान का आएगा, ठीक है? Bstc में जीके आपका ओनली फॉर राजस्थान का आएगा, इंडिया जीके नहीं आएगा और ना ही करंट अफेयर आएगा, ओनली राजस्थान जीके आएगा। तो जीके में आपको पंद्रह सालों के जो पुराने पेपर है उनको सोल्व करना है, ठीक है? उनको सोल्व करना है, प्रत्येक साल पचास क्वेश्चन जीके के आते हैं तो साढ़े सात सौ प्रश्न आपके वो रहे, ठीक है? प्लस आपको नोट्स नोट्स पढ़ने हैं अब आपको, क्योंकि आप अब आप बुक के बुक से जीके पढ़ने बैठ जाओ बैठ जाओगे तो आपसे जीके कंप्लीट नहीं होगा छः महीने में भी। तो हमारे पास दस दिन है, तो दस दिन में हमें जीके के नोट्स पढ़ने हैं और जो पिछले पुराने सालों के जो साढ़े सात सौ प्रश्न है उनको पढ़ने हैं। अगर हम उनको पढ़ लेते हैं तो हमारे आराम से तीस पैंतीस क्वेश्चन राइट हो जाएँगे, ठीक है। इतने भी आपको पता है हाई लेवल नहीं आएगा, क्वेश्चनों का लेवल हाई नहीं आएगा, ऊपर ऊपर का जो मैटर है वो आपसे पूछा जाएगा, डीप आपको बिल्कुल से भी नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो जीके में हमारे इस हिसाब से पढ़ेंगे तो हमारे आराम से नंबर बन जाएँगे, ठीक है। और एक बात ये याद रखना, क्योंकि ये कोई आरएस का एग्जाम नहीं, एंट्रेंस एग्जाम है, तो इसमें पेपर का लेवल एकदम ईजी आएगा, ठीक है। ऊपर ऊपर का मैटर है वो आपको पढ़ना है। और जीके का जो सामान्य जो आपका ये ज्ञान है, ठीक है, जीके में जो आपका फर्स्ट चैप्टर है राजस्थान की सामान्य जानकारी, उससे संबंधित आपको एग्जाम में चार पांच क्वेश्चन पक्के देखने को मिलेंगे, तो उस चैप्टर को आप एकदम कंप्लीट कर लेना, क्योंकि उसमें पांच क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा टारगेट रहेगा शिक्षण अभिरुचि का। देखो शिक्षण अभिरुचि में आपको पता है आप फर्स्ट टाइम पढ़ोगे तो शिक्षण अभिरुचि आपकी कुछ तो समझ में नहीं आएगी, लेकिन फिर भी आपको उसमें पढ़ना है और थोड़ा बहुत आपको पॉजिटिव सोचना है। शिक्षण अभिरुचि, शिक्षण अभिरुचि में देखो आप चाहे कोई सी भी बुक से आप शिक्षण अभिरुचि पढ़ सकते हो। अगर आप लक्ष्य की बुक से पढ़ोगे तो भी आपको पचासी पेज मिलेंगे, अगर आप आरबीटी की बुक से पढ़ोगे तो भी आपको पचासी पेज मिलेगी, अगर आप फर्स्ट रैंक की बुक से पढ़ोगे तो भी आपको पचासी पेज मिलेंगे। तो इन पचास पेज को आपको कंप्लीट करना है, दिन के दस पेज पढ़ने हैं। दिन के दस पेज पढ़ोगे तो आपकी पाँच दिन में कंप्लीट हो जाएगी और दस दिन में आपका रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। तो शिक्षण अभिरुचि को आपको इस हिसाब से पढ़ना है और ज़्यादा से ज़्यादा आपको रिविजन करना है। और उसके बाद आपका मेन बात रहता है इंग्लिश का। तो देखो इंग्लिश को आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप पढ़ोगे तो भी आपके सात आठ क्वेश्चन राइट होंगे, अगर आप नहीं भी पढ़ोगे तो भी आपके सात आठ क्वेश्चन ही राइट होंगे। तो शिक्षण रुचि को तो पढ़ना है, लेकिन इंग्लिश को आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। पढ़ोगे तो भी सात आठ क्वेश्चन राइट होंगे, अगर आप तुक्के भी लगाओगे सभी में ए या बी बी करके आओगे तो भी आपके सात आठ क्वेश्चन ही राइट होंगे। तो इसमें आपको टाइम खराब नहीं करना है क्योंकि हमारे पास काफ़ी कम समय है, ठीक है। तो इस हिसाब से हमें पढ़ना है। अभी मेरी बात ध्यान से सुन लो भाई। अब आपके मन में डाउट है कि सर जी हम कितने घंटे पढ़ें। देखो अब आपको पता है हमारे पास काफ़ी कम समय है, अंतिम का समय है। तो इसमें अगर हमें चौबीस घंटे में से पंद्रह घंटे का टाइम मिल रहा है तो पंद्रह घंटे पढ़ लो, अगर दस घंटे का टाइम मिल रहा है तो दस घंटे पढ़ लो, जितना टाइम मिल रहा है उतना आपको पढ़ना है, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। और अब आपको नया कुछ भी नहीं पढ़ना है, नया कुछ भी नहीं पढ़ना है। अगर आपने पचास परसेंट सिलेबस किया है, कवर किया है, तो उस पचास परसेंट सिलेबस का आपको रिवीजन करना है, ठीक है। अगर आपने साठ परसेंट किया है तो साठ परसेंट का रिवीजन करना है। ये मायने नहीं रखता कि आपने सिलेबस सौ परसेंट पूरा कवर किया है या फिर नहीं किया है, ये मायने रखता है कि आपने कितना परसेंट सिलेबस पढ़ा है, उसका रिवीजन किया है या फिर नहीं किया है, ठीक है। रिवीजन वेरी इंपॉर्टेंट है, तो रिवीजन आपको करना है। और मैंने आपको बता दिया कि किस सब्जेक्ट को ज़्यादा पढ़ना है, किसको कम पढ़ना है। देखो अभी सबसे ज़्यादा आपको रीजनिंग को पढ़ना है, हिंदी को पढ़ना है और शिक्षण रुचि को पढ़ना है। इन तीन को आपको ज़्यादा पढ़ना है। जीके में आपको नोट्स और क्वेश्चन पे ध्यान देना है, इंग्लिश को आपको हाथ भी नहीं लगाना है, ठीक है। कितने घंटे पढ़ना है वो मैंने आपको बता दिया है। अभी आपको जितना टाइम मिले उतनी देर आपको पढ़ना है। अगर आप इन ट्रिक को फॉलो करते हो, इस हिसाब से पढ़ते हो तो आपके नंबर एकदम अच्छे आ जाएंगे, ठीक है। तब आपके आराम से पाँच सौ का अगर हम टारगेट रखते हैं तो हमारे आराम से साढ़े चार सौ नंबर आ जाएंगे, ठीक है। तो लेकिन आपको इस हिसाब से पढ़ना पड़ेगा और मैंने बताया उस हिसाब से आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस हिसाब से पढ़ना। आज के लिए बस इतना ही। आप चैनल के साथ बने रहिए और WhatsApp Group को ज्वाइन कर लेना, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। वहाँ पे आपको नोट्स पंद्रह साल के पेपर है वो मिल जाएंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, यहाँ पे आपको क्लासेस मिलती रहेगी। धन्यवाद।